तो इस प्रकार से यहाँ पे हम अमाउंट पे आके यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके पूरा स्क्रॉल करके खींच देंगे, हमारा पूरा महीने का जो अमाउंट होता है, जो जितना पेड करना होता है वो आ जाएगा और जो हमको जिस महीने में जितना जितना हमको इंटरेस्ट रेट भरना है वो हमारा आ जाएगा यहाँ पे। हम ये जानते हैं कि यदि हमको कहीं से भी लोन लेना होता है तो उस लोन को महीने के हिसाब से उसको पे करना होता है, लेकिन हम ये नहीं जानते कि जो हमारा लोन होता है उसका EMI जो महीने का होता है वो कैसे निकाला जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम एक्सेल पे ही पूरा वर्क करने वाले हैं और लोन को पूरा अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके देखने वाले हैं और जानने वाले हैं कि EMI कैसे महीने का सेपरेट निकाला जाता है और वो बारह महीने या चौबीस महीने या छत्तीस महीने का जितना भी EMI होता है वो निकाल के दिखाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक्सेल को, हमारा एक्सेल स्टार्ट हो चुका है। अब इसमें हम एक बैंक का पूरा डिटेल्स बनाएंगे और कस्टमर का पूरा डिटेल्स बनाएंगे। डिटेल्स बनाने के बाद फिर उसका पूरा विवरण देंगे और लोन कितना है वो भी देंगे और उस लोन का कितना EMI आएगा वो भी पूरा इसमें डिटेल्स में बनाने के बाद हम उसमें अप्लाई करेंगे पूरे मंथ में जो कि EMI हमारा आता है वो कैसे कैसे आता है और जो इंटरेस्ट होता है हमारा वो कैसे निकालते हैं। सो, तो हमने ये डिटेल्स तैयार कर रखा है। अब इसके बाद हम चलते हैं इसको पूरी तरह सेपरेट ढंग से और समझने के लिए कि कैसे इसका EMI निकलता है और पूरे मंथ में कैसे इंटरेस्ट देते हैं और अमाउंट कैसे देते हैं। तो इसके लिए हम पहले यहाँ EMI लिखा गया है, EMI निकाल लेते हैं। EMI का फार्मूला हमारा होता है पीएमटी। तो यहाँ पे इक्वल करते हैं और पीएमटी प्रेस करके टैब बटन कीबोर्ड में प्रेस करते हैं। उसके बाद हमारे सामने ये फार्मूला शो हो जाता है। तो यहाँ पे रेट पे हम आते हैं और रेट पे हमको इंटरेस्ट रेट को चॉइस करना होता है। यहाँ क्लिक करके हमको डिवाइड का ऑप्शन को क्लिक करना है। डिवाइड करने के बाद ट्वेल्व कर देना है। ट्वेल्व करने के बाद फिर कॉमा करना है। कॉमा करने के बाद एन पर पूछ रहा है, यानी कि नंबर ऑफ़ ईयर जो जितने साल के लिए हम ले रहे हैं उसका यहाँ पे टाइप करेंगे वर्ड। यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं नंबर ऑफ़ ईयर को। इसके बाद हम मल्टीप्लाई कर देते हैं ट्वेल्व से। उसके बाद यहाँ पे कॉमा करते हैं। कॉमा करने के बाद फिर प्रिंसिपल वैल्यू पूछता है हमसे। प्रिंसिपल वैल्यू को हम यहाँ से क्लिक करके उसको क्लिक करके ले लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम ब्रैकेट को शिफ्ट के साथ क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद इंटर प्रेस करते हैं। इंटर प्रेस करेंगे तो हमारे सामने four thousand seventy seven hundred three five पैसे आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे हम आएंगे अमाउंट पे। अमाउंट पे आने के बाद हमका पूरे महीने का यहाँ पे पूरा डिटेल्स निकालेंगे। इसके लिए हमारा फार्मूला होता है पी पी एम टी। तो हम इक्वल करेंगे और पी पी एम टी का फार्मूला यूज करेंगे और टैप कर देंगे। टैप करने के बाद यहाँ पे हम इंटरेस्ट रेट को चॉइस करेंगे और यहाँ पे F4 press कर देंगे, जिससे कि हमारा ये इंटरेस्ट रेट सेपरेट हो जाएगा और डॉलर साइन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसमें हम डिवाइड कर देते हैं ट्वेल्व से, उसके बाद कॉमा करते हैं। कॉमा करने के बाद फिर पर पूछ रहा है, यानी कि महीने को पूछ रहा है, यहाँ महीने को सेपरेट कर लेंगे और यहाँ पे कॉमा कर देंगे। कॉमा करने के बाद यहाँ एन पर पूछ रहा है, यहाँ पे एन पर हमारा टू इयर्स है, हम टू इयर्स को ले लेते हैं और यहाँ पे एफ फोर करके सेपरेट कर देते हैं। सेपरेट करने के बाद मल्टीप्लाई कर देते हैं, मल्टीप्लाई ट्वेल्व से करते हैं। ट्वेल्व से करने के बाद यहाँ पे फिर से कॉमा करते हैं और पी वी पूछ रहा है, यानी प्रिंसिपल वैल्यू। प्रिंसिपल वैल्यू हमारा है वन लाख। वन लाख को क्लिक करके यहाँ से फिर से हम एफ फोर कर देते हैं। एफ फोर करने के बाद यहाँ से हम शिफ्ट के साथ ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं और इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद हमको देखते हैं यहाँ से तीन हज़ार सात सौ सात रुपये हमारा पूरा यहाँ पे डिटेल दिखाता है। यहाँ पे कॉमा कर देते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे इंटरेस्ट रेट निकालने के लिए कि हमारा जो महीने का इंटरेस्ट जा रहा है वो कितना जा रहा है, तो इसके लिए इक्वल करते हैं। इक्वल करने के बाद I P M T करते हैं। I P M T करने के बाद यहाँ पे टैप कर देते हैं। टैप करने के बाद यहाँ रेट पूछ रहा है, रेट फिर से दे देंगे। यहाँ पे रेट देने के बाद यहाँ पे एफ फोर कर देंगे। एफ फोर करने के बाद सेपरेट हो जाएगा। उसके बाद ट्वेल्व कर देंगे। यहाँ पे फिर करने के बाद यहाँ पे हम कर देते हैं और इसके बाद पर पूछ रहा है, पर यानी कि हमारा मंथ है। मंथ करने के बाद यहाँ से फिर से कॉमा कर देंगे और एन पर यानी कि जो हमारा ईयर्स है उसको सेलेक्ट करके यहाँ से एफ फोर करके सेपरेट कर देंगे। सेपरेट करने के बाद यहाँ से मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व कर देंगे। ट्वेल्व करने के बाद यहाँ पे प्रिंसिपल वैल्यू पूछ रहा है, प्रिंसिपल वैल्यू को यहाँ पे क्लिक करके तुरंत यहाँ पे शिफ्ट के साथ ब्रैकेट क्लोज करके इंटर कर देंगे। तो हमारा ये महीने का जो इंटरेस्ट जा रहा है यानी ब्याज जा रहा है वो बता देगा। इसके बाद हम प्रिंसिपल अमाउंट को जोड़ेंगे, इक्वल कर लेंगे और जो हमारा अमाउंट है उसको ऐड कर लेंगे और शिफ्ट के साथ प्लस कर देंगे। प्लस करने के बाद इंटरेस्ट रेट जो है उसको सेलेक्ट करके इंटर कर देंगे, हमारा पूरा पूरा अमाउंट आ जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे हम अमाउंट पे आके यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके पूरा स्क्रॉल करके खींच देंगे, हमारा पूरा महीने का जो अमाउंट होता है, जो जितना पेड करना होता है वो आ जाएगा और जो हमको जिस महीने में जितना जितना हमको इंटरेस्ट रेट भरना है वो हमारा आ जाएगा यहाँ पे। तो हम कुछ इस प्रकार से हम इसको निकालते हैं यहाँ पे। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे हमको किस प्रकार से जो हमने लोन उठाया है उसको किस प्रकार सेपरेट करके हमसे ब्याज पहले ले लिया जाता है और जो हमारा मेन अमाउंट होता है उसको धीरे धीरे करके लेते हुए, मतलब कि हमको यहाँ पे छः से सात महीने के अंदर ही पूरा अमाउंट हमको हमारा इंटरेस्ट रेट के रूप में ले लिया जाता है। उसके बाद हमको अमाउंट भरना होता है। तो इस प्रकार से हम पूरा पूरा हम किसी भी प्रकार से बैंक से अगर लोन लेते हैं तो हमको इसी प्रकार से भरना होता है। तो ये वीडियो हमारी कैसी लगी आपको जब कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।